गाजीपूर से अमित उपाद ध्यक्ष पत्रकार यूपी हेड की खास रिपोर्ट माफिया मुफ्तार अंसारी के भाए और गाजीपूर के सांसद अफचाल अंसारी को मिली बड़ी राहत के इलाहबाद हाइकोर्ट में गेंग्स्टव मामले में अफचाल अंसारी को मिली चार साल इसे अफजाल एक होट इस परकार के भाँ पढ़ेगा जस्टिस संजे कुमार सिंग की सिंगल बैंच ने सुनाया फैसला इस मामले में सुनवाई पूरी होने के बाद अदालत ने चार जुलाई को अपना जज्जमेंट रिजर्ब कर लिया था गैंग्स्टर मामले में अफजाल अंसारी को पिछले साल 29 अप्रेल को सुनाई गई थ प्रजिया था कि सजा पढ़ा दीजा वो दोनों को निरस्ट कर दिया कुल मलाके पूरत्या हम लोगों को अदालत ने रहत दिये इस केस में और उनको परी कर दिया अब लोग सभा सदस्टा उनका इसी सर्थ पर निरभड़ता की अपील का जो रिजल्ट होगा रिजल्ट उनके पक्ष में तो सांसद बने रहेंगे इसके लिए उन्हें बगाई ऐसे कौन से तर्क थे जिसको की कोट है मानक्टों की लोगर पूर्ट ने तो सजब्स जो है पचास पेश से अधिक्का है तो वो सारे तर्क जब अप्लोड होगे तभी आपसे शेयर किया जा सकते हैं तो उसके बाद एक डिटेल आटर हुआ है अब डिटेल आटर हुआ है अब डिटेल आटर वेबसाइट पर अपलोड हो जाया तभी शेयर कर पाएंगे कि इन-किन को अधालत ने माना है हमारा मुखे में आर्गुमेंट यह था कि जो बेस केस था उसमें कुटल हो गया है और पत्रावली पर जो भी गवाह आए हैं प्रजिक्विशन कोई गवाही नहीं दी कि इनके खिलाफ कोई अपरादी गत्विदियों में सामील होने का कोई साक्ष मे किस केस में उनको जो बरी कर दिया गया उसके जो जिस अधार पर केस्ट लगाया था जो बेस केस था वो था कृष्णन अंद्राय जी के मर्डर करके थे उस केस में वो आलेडी बरी हो जुके थे तो हमारा मुक्तर यह था हम लोग का कि जब जो बेस केस है जिसको अधारित क करके आपने उसरा केज लिखा चुकि उसमें बरी हो चीए हैं इसमें अब सजा का कोई आधार ने और इसके अलमा भी तमाम आर्गुमेंट्स थे मैंने का ना कि लगभग दस तिन तक बहुत हुई और मानिय ने आले ने बड़े धहरे से हम लोग के आर्गुमेंट्स को सुना और मानिय ने लेका बहुत बहुत आभार कि उन्होंने हमारे अर्गुमेंट्स को सुधार किया नाम बता ने खुशें